प्रभी येशु मसी के नाम से आप सब को जय मसी की मेरी प्रियों कल वाली वीडियो में हमने जो जकरिया भविशवक्ता का जो पुस्तक है जो पांचवा द्याय है उसमें से हमने भविशवानी है चार वचन हमने पढ़ा और मैंने उस पढ़के मैंने समझाया आप लोगों क कि जो जकरिया भविश्यवक्ता ने जो उड़ता हुआ चिठी देखा था वो जो चिठी है वो एक्चुली में एक न्यूक्लियर वैपन है यानि न्यूक्लियर बॉम है यानि परमानु बॉम है जो भविश्यवक्ता जकरिया है उन्होंने क्यों उड़ता हुआ चिठी उसे क क्योंकि जैसा कि हम लोग जानते हैं उस जमाने में ना हेलिकप्टर बना था ना कुछ बनाता है तो अभी पांच्वा वचन से मैंने कहा था कि पार्ट टू में बताओंगा क्योंकि वीडियो वैसे लंबा हो गया था ग्यारा मिनट का हो गया था तो आज हम पांच्वे वचन से मैं आपको समझाऊंगा वह वचन की जो जकरिया भविश्यवक्ता है उन्होंने जो एक टोकुरी देखा और एक टोकुरी में एक और बेठा हुआ देखा और वह ऐसा उड़ता हुआ जा रहा था वह था क्या एक्चुली में और हां अगर आप लोगों ने वह वीडियो नह हो और आज भी लगा ऐसा लगे कि मेरा एनर्जी थोड़ा कम है क्यों ऐसा क्यों है क्योंकि आप लोग जानते हैं मैं अपने व्लॉग में बताऊंगा वह मेरी वाइफ को जांडिस बीमारी हो गया है मेरे पास पैसे नहीं है और यूट्यूब से इस महीने मेरा पेमेंट भ थोड़ा बहुत मेरा मुड़ा आफ है प्रातना में जरूरी याद कीजिगा तो चलिए आज जकरिया भविश्यवक्ता की जो भविश्यवानी है वह पाचवे वचन से हम पढ़ना शुरू करते हैं येश्यू मसी के नाम से चलिए शुरू करते हैं तब जो दूद मुझ से पाते करता था उसने बाहर जाकर मुझ से कहा आखे उठा कर देख कि वह क्या वस्तु निकल जा रही है मैंने पूछा कि वह क्या है उसने कहा वह वस्तु जो निकल जा रही है वह एक एपा का नाप है यहां पर एक चीज द्यान दीजे यहां पर क्या उलाए कि एक उड़ता हुआ चीज देखा तब उसने जो जकरिया है उसने स्वर्गदुत से पूछा कि वो चीज है क्या तो स्वर्गदुत उसे बोलता है कि वह एक एपा का नाप है अब एपा क्या है एपा एक पुराने जमाने में मिस्र में नापने का एक बरतन है जैसे पुराने समय में इंडिय भी हम देखते हैं कि नापने का होता ना एक केजी का अलग से होता है बरतन दोकेजी का होता था हुं तो उसी तरीके से मिश्र में ये एक नापने का एक भरतन है ओके एक टोकड़ी के समान एक बरतन है आगे उसने फिर कहा सारे देश में लोगों का यही रूप है फिर मैंने क्या देखा कि किकार भार शिशे का एक बठखरा उठाया जा रहा है और यहां एक स्त्री है जो एपा के बीच में बैठी है और यह एक इस्त्री है तो यहां पर हम देखते हैं कि एक इस्त्री एक टोकरी है उसे एपा कहते हैं वह एक मिस्री नापने का बरतन है और उस वह एक टोकरी एक टोकरी के तरह होता था तो उसमें एक इस्त्री बैठी हुई है ओके आगे पढ़ते है दूत ने कहा इसका अर्थ द दबा दिया और शीशे के उस बठखरे को लेकर उससे है का मुह ढब दिया यानि वो जो टोकρι का टोकरी के अन्दर एक इस्त्री बोल रहा है यहां पर एधिती धी और क्या हुआ टोकरी का दकन लग गया यानि मुस्का एपा का मुँ धाब दिया तोकरी का जो मुँ है वो धक दिया तब मैंने जो आखे उठाए तो क्या देखा कि दोस्त्रिया चली आती है जिनके पंख पौन में फैले हुए है और उनके पंख लग-लग के से हैं और वे एपा को आकाश और पूत्वी के बीच में उड़ाए लि यहाँ पर देखे एक गौर करने वाली बात यहाँ पर जो स्त्रिय उसका क्या मतलब है हमने अब एब भी पड़ा और एक पिस्त्री जो एपा के बीच में बैठी है और दूत्थ ने कहा इसका अर्थ दुस्टता है तो इस्त्री यहाँ पर जो दर्षा रहा है इस्त्री का अर्थ है दुष्टता ओके यह कोई इस्त्री नहीं है कोई इस्त्री बैठी नहीं है लेकिन उसे ऐसा समझाने के लिए प्रभु ने दर्शन में दिखाया इस्त्री दिखाया एक टोकरी के अंदर लेकिन उसका मतलब क्या है वो इस्त्री का मतलब है दुष्टता ओके हम यह तो दुष्टता उस टोकरी के अंदर क्या है एक दुष्टता है इस्तरी नहीं दुष्टता है इसका मतलब खुद स्वर्दूत बोल रहा है और दूत ने कहा इसका अर्थ दुष्टता है फिर क्या हुआ तब मैंने आखे उठाई तो क्या देखा कि दो इस्तरियां यानि जाती है जिनके पंक पवन में फैले हुए है देखिए पंक फड़पड़ा नहीं रही है पंक क्या है फैला हुआ है इस्तिरीका नहीं किसका दुष्टता का इस्तिरीका मतलब दुष्टता है तो जो दुष्टता चीज जा रही है यानि नुकसान करने वाला चीज जा रहा है उसके पंक फड़ फड़ा नहीं रहे क्या है फैले हुए है ध्यान दीजिए यह क्या है मैं अभी आपको बताऊंगा और यह इस्तिरी कौन है वह भी बताऊंगा और जो टोकरी है उसका मतलब भी बताऊंगा और उनके पंक लगलग के से हैं उनके पंक क्या है मतलब आपस में एकदम पास पास है उनके पंक यानि जो दो चीज जारी एकदम पास पास उनका पंक है फैला हुआ पंक है फड़ फड़ा नहीं रहा है ठीक है और वे एपा यानि उस टोकरी और वे एपा को आकास और प्रितिवी के बीच में उड़ा लिये जा रही है hai उक हुथ है तो वह जो पंख वालत जो दो चीज दूक करां रहा है और आधकाशığını के बीच में यानि अपका एटमोस्पेर में ऊपर का एक्मोस्पेर मीं इस क्या भूलता है पहले स्कूल प्तलि स्ट्मोस्पूल प्लगर फिर ट्राइना स्टैंजंब प्रिटिवी के बीच में किसको उस टोकरी को और उस टोकरी के अंदर क्या है इस्तरी और इस्तरी का क्या मतलब है और दूत ने कहा इसका अर्थ दूष्टता है किसका इस्तरी का अर्थ वो दुष्टता भरी चीज को वो क्या जा रहा है और यहां पर यह इस्तरी कौन है जो एक टोकरी के अंदर बैठी है यानि एपा क्या है यानि टोकरी क्या है और उसमें जो ढकन लगता है टोकरी का ढकन वो सब क्या है यही हम जानेंगे इस वीडियो में तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कि इस्तुरी का मतलब है जैसे कि स्वर्गदूद ने खुद καहा कि इस्तुरी का अर्थ है दुष्टता नुकसान पहुचाने वाला चीज स्टुरी को केवल एक चिन्न के रूप में इस्तिमाल किया गया है इस तरी का मतलब क्या है इस तरी का मतलब है न्यूक्लियर बॉम यानि परमानु बॉम जिसे आटम बॉम भी कहा जाता है तो जो बास्केट यहां पर दिखाया गया है यानि एपा यानि जो बास्केट है जो टोकरी है वो टोकरी क्या है टोकरी के लिए यहां पर मेरे पास दो विकल्प है दो अप्शन है जो मुझे लगे हैं कि यह हो सकता है पहला अगर आप अगर आप इसके आसपास द्यान से देखो तो आप देखोगे कि यह बास्केट की तरह दिख रहा है और एक बात ध्यान दीजिए जैसा कि आप में से बहुत लोग जानते हैं कि जो न्यूक्लियर साइलो होता है उसका जो ढकन होता है वो बहुत विशाल और कुछ इस तरीके क दिखता है और जैसा कि हमने पढ़ आवचन कि वो जो बास्केट है जिसमें इस्तरी है यानि जिसमें दुष्टता है उसको ढकन लगा दिया जाता है तो यहां पर न्यूक्लियर साइलो का भी विल्कुल वैसा ही ढकन होता है और यह जो दो इस्तरी यहां जिनके पंक फड़ाती नहीं है देखिए बार बार मैं यह क्यों बोल रहा हूँ कि वो पंक फड़ फड़ाती नहीं है क्योंकि वचन में बोलाए कि उनके पंक सीधे थे और आपस में एकदम पास पास में थे तो यह क्या है यह है न्यूक्लियर बॉम ले जा सकने वाला जेट फाइटर और यहां पर एक और मेरा दूसरा जो option जो मैंने सोचा है वो यह हो सकता है जो basket है वो basket अपने आप में ही जैसे की हम लोग जानते हैं जो न्यूकलियर जो rocket होता है वो कम से कम तीन स्टेज में वो चलता है पहला स्टेज लिफ्ट आफ होता है तब दूसरा स्टेज जब वो अगदम आकास में जाता है उपर हां एकदम उपर जाता है तब वो अपना वो फर्स स्टेज कंप्लीट करके वो कवर निकालके फिर दूसरा स्टेज से फिर चलने लगता है आगे और तीसरे स्टेज में देखा होगा या तो उसने nuclear silo देखा होगा जो मैंने अभी आपको दिखाया या तो उसने वो stages देखे होंगे कि वो छोड़ते वे जा रहा है यानि ये टोकरी में एक दुष्टता है यानि इस्तरी है जो इस्तरी का ये इस्तेमाल किया गया है वो प्लूरल फर्म में किया गया है यानि बहु वचन में किया गया है यानि केवल एक ही rocket एक ही nuclear bomb नहीं फटेगा यानि केवल एक ही atom bomb नहीं फटेगा प्लूरल यानि बहुत से फटेंगे और क्या होगा पूरा प्रिथिवी का पेड़ पूधे नास हो जाएगा हम देखते हैं ना प्रकशिद वाके के पुष्तक में और पानी कड़वा हो जाएगा हम देखते हैं कि हम जानते हैं कि यह इसमें इतना रेडियेशन होता है यह इसलिए मन फिराओ और येशु में विश्वास करो अपने पापों को छोड़ो येशु मसी जल्द आने वाला है मेरी प्रियों अगर आप सच्चे विश्वासी हैं तो आप इन सब से बचेंगे रैप्चर में आप उठा लिए जाएंगे मेरी प्रियों बने रहें येशु में अपने पापों के लिए शमा मांगे येशु के पीछे चलते रहें मेरा एक और चैनल है Christie Gang India मैं आप लोह से रिक्वैस्ट करता हूँ किर्पिया करके मेरा उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपना सपोर्ट दिखाईए और मेरे वाइफ के लिए भी प्रात्ना कीजिए वह वीमार है अधनेले हैं उसको जॉंड्री्स हो गया है मरे पास पैसे नहीं है इलाज का वीडियो इतना है कहते वे प्रात्न में याद कीजिएगा आपके आशिस भाई को भी याद कीजेगा इतना ही कहते हुए आज का ये वीडियो देरे रखते हैं प्रभी योश्मासी के नाम से जैमासी के आपके नाम से जैमासी के दो देरे रखते हैं